अगर हम कश्मीर की लोकसभा सीट की बात करें तो अक्सर कश्मीर में इस तरीके की पॉलिटिक्स जो है अपनाई जाती थी कि वहाँ की जो लोग हैं, वहाँ की जो आवाम है, वो हमेशा बायकॉट जो है इलेक्शंस को करती थी। अगर हम अभी के वोटर टर्नआउट की बात करें तो हर एक अगर सीट की बात की जाए, चाहे Srinagar लोकसभा सीट है, चाहे Baramulla लोकसभा सीट है, या फिर अगर Rajouri Poonch Anantnag लोकसभा सीट की बात करें, जहाँ पर कल अच्छा खासा वोटर टर्नआउट जो है वो देखने को मिला है, जिसके बाद से बहुत से जो पॉलिटिशियंस हैं, बहुत से लीडर्स जो हैं वो ये क्लेम कर रहे हैं कि ये नए Jammu Kashmir की तस्वीर है, ये नए कश्मीर की तस्वीर है। बातचीत करने के लिए इस टाइम मेरे साथ मौजूद है शाहिद सलीम, जो कि सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है। इनसे बातचीत करते हैं। सर, जिस तरीके का टर्नआउट जो है इस टाइम कश्मीर में देखने को मिल रहा है, क्या वाकई में लग रहा है कि कश्मीर जो है वो बदल चुका है? क्योंकि इससे पहले अगर हम बात करें तो हर एक इलेक्शन जो है वहाँ पर बाइकआउट जो है वो की जाती थी और इस तरीके का वोटर टर्नआउट जो है वो देखने को नहीं मिलता था। तो आप किस तरीके से देखते हैं इस पूरे सिनेरियो को?
जी जी, आप सही कह रही हैं। और 5 अगस्त 2019 के बाद जिस तरीके से यहाँ पे मैं तो कहता हूँ कि कई लोग क्लेम भी करते हैं, ये बड़ा लोगों का गम गुस्सा है। लोगों को पता है कि यहाँ पे जो भी तब्दीली आनी, अगर जो भी चेंज लोग चाहते हैं वो डेमोक्रेटिक प्रोसेस से ही होगी और उसके लिए उनके पास वोट की ताकत है। और यही वजह है कि लोगों ने बढ़ चढ़ को जो है पोलिंग में हिस्सा लिया है। और अभी भी अगर आप देखें, जैसे अभी आपने पहले भी बताया कि आ, कल का जो टर्नआउट है वो अगर आप देखेंगे वैली का बड़ा कम है। वैली का सिर्फ दमाल हांजीपुरा जो है उसको छोड़कर जो उसकी पचपन परसेंट है, बाकी चवालीस, पैंतालीस और छियालीस, और जो पीर पंचाल के इस तरफ जो है वहाँ पे लगभग सेवेंटी गया, सिक्सटी नाइन गया, तो इसको हम जो एग्रीगेट करते हैं तो ये फिफ्टी टू परसेंट के आसपास हो गया है। लेकिन आज अगर पास्ट की बात करें तो पास्ट में जैसे आप अभी बता भी रही थी कि नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स का जो उसमें कोअर्शन था, उसमें दबाव था, धौंस थी, धमकी थी, उसमें ज़बरदस्ती लोगों को वोट डलवाए। और ये पहली बार है कि लोग वॉलंटरी लिख रहे हैं बगैर किसी धौंस धमकी, और बड़े आज़ादाना फ़िज़ा में लोगों ने वोट डाला है। और लोग चाहते हैं कि जमहूरियत का पार्ट बने और स्टेट की जो दुर्गत बनाई है सरकार ने उसको रेस्टोर किया जाए, और ये ये सारा उसी के रद्द-अमल के तौर पर हो रहा है।
कश्मीर की पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात करें या कश्मीर बेस्ड लीडर्स की बात करें तो वो ये कह रहे हैं कि जो इस बार का वोटर टर्नआउट कश्मीर से देखने को मिल रहा है, ये रिसेंटमेंट जो है वो लोग अपनी शो कर रहे हैं जो 5 अगस्त 2019 को Jammu Kashmir की आवाम के साथ हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल, जो मैं पहले भी कह चुका हूँ, ये वाकई लोगों में बड़ा गम गुस्सा है और इसी वजह से अब जो है बाइकाट पॉलिटिक्स का भी कोई स्कोप नहीं रह गया, कोई कॉल कहीं से नहीं आई, बल्कि आपने देखा होगा कि जमात से वाबस्ता जो लोग हैं, जो एसोसिएट हैं, वो वोट डालते हुए देखे गए हैं। तो ये लोगों को बताया गया है कि अगर तुम वोट वोट से दूर भागोगे, डेमोक्रेसी से दूर भागोगे कि तुम्हारे साथ ये होना है। तो लोग जो है इस वक्त भी वहाँ पे जो मेन पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, रीजनल पार्टीज़, जो जो जिनका ज़्यादा स्टेक है, जो कहीं ना कहीं वो जीत के आएंगे, वो भी लोगों को यही बता रही थी कि तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए छीन कर तुम्हें जो तुमसे जो तुम्हारी जो दुर्गत बनाई गई है, इसका बदला लेने का बेहतरीन तरीका ये है कि तुम इसका बदला अपने वोट से दो, ताकि हम इसको स्टेटहुड को रेस्टोर किया जाए, डेमोक्रेसी को रेस्टोर किया जाए और स्टेट की असेंबली को रेस्टोर किया जाए, ताकि स्टेट जो है डेवलपमेंट के मैप पर इसको दोबारा लाया जाए।
सर, असेंबली इलेक्शंस की बात करें तो अब जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ऑफ इंडिया, उन्होंने भी ये कहा है कि जल्दी जो Jammu Kashmir है उसमें असेंबली इलेक्शंस जो है वो करवाए जाएंगे, क्योंकि बहुत अच्छा टर्नआउट जो है वो देखने को मिल रहा है स्पेशली कश्मीर से। तो आपको क्या लगता है कि जल्दी Jammu Kashmir में असेंबली चुनाव जो है वो होंगे? और वहीं पर अगर हम स्टेटहुड की बात करें तो स्टेटहुड के रिस्टोरमेंट की भी बात जो है प्राइम मिनिस्टर ने खुद बोली थी कि जब कंड्यूसिव टाइम होगा, जब अच्छा माहौल हमें लगेगा तो हम जल्द से जल्द स्टेटहुड जो है वो वापस जो है Jammu Kashmir को देंगे।
जहाँ तक इलेक्शंस की बात है, असेंबली की बात है, वो तो सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस इनको दी हैं। सुप्रीम कोर्ट की स्ट्रिक्ट डायरेक्शन है कि 30 सितंबर से पहले पहले आपको इलेक्शंस करवाने हैं और सुप्रीम कोर्ट ही ने कहा कि आपने बहुत जल्द, फ़ौरन से बेशतर, एज अर्ली एज पॉसिबल आप वहाँ का उनको स्टेटहुड रिस्टोर कीजिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि मोदी साहब या बाकी अमित शाह साहब कह रहे हैं कि जो बल्द जब जब कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर होगा तो वो एज अर्ली एज पॉसिबल क्या है, वो मुझे लगता है वो कब का हो जाना चाहिए था। वो एज अर्ली एज पॉसिबल का मतलब हो कि जितना जल्द हो सके इतना इनको आप स्टेटहुड, तो अभी भी इसमें डिले किया जा रहा है, ये नहीं होना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट की ये ये तौहीन है, ये सुप्रीम कोर्ट की कंटेम्प्ट है कि सरकार को फ़ौरन जो है स्टेटहुड बहाल करके यहाँ पे असेंबली का इलेक्शन करवाना चाहिए।
सर, जम्मू की बात करें और कश्मीर की बात करें, आपको क्या लग रहा है? अपने एक, आप अपना एक एनालिसिस बताएं कि लोगों का रुझान जो है वो किस तरफ है, कौन सी पार्टी की तरफ ज़्यादा है?
नहीं, लोग देखिए, यहाँ भी लोग जो है बदलाव चाहते थे, यहाँ भी जो है वोट पड़ा है, बदलाव के लिए पड़ा है। लोगों में बहुत जो है यहाँ पे वो पॉलिटिकल पार्टी जिसने स्टेट की तबाही लाई है उसके खिलाफ लोगों को गम गुस्सा है। तो कश्मीर में तो जाहिर है कि इस पार्टी, जो ये पार्टी दावा करती है कि आज कश्मीरी बहुत खुश हैं, कश्मीर बहुत खुशहाल है, 370 के बाद वहाँ पे सब चंगा हो गया है, तो वो वहाँ पे कैंडिडेट तक नहीं दे पाई। अब जो Anantnag Poonch Rajouri assembly parliamentary constituency है, उसमें कभी कुछ ड्रामा होता रहा, कभी एक का नाम कभी दूसरे का नाम, बिल आखिर उन्होंने एक ऐसी पार्टी की सपोर्ट की जो उनकी अपनी गोदी पार्टी है, उसके हक में हिमायत का ऐलान किया। और लोग खुश नहीं है, ना जम्मू के लोग खुश हैं ना कश्मीर के लोग हैं। लोगों का रोज़गार छिना है, लोगों की जॉब्स गई हैं, लोगों की ज़मीनें गई हैं, लोगों की पहचान गई है, लोगों का कल्चर छिन रहा है। इसलिए लोग बीजेपी के उस 5 अगस्त के फैसले से हरगिज़ खुश नहीं है। अगरचे जम्मू के लोगों ने उस वक्त बड़ी खुशी मनाई थी, मिठाइयाँ बांटी थी, लेकिन अब 5 साल गुजरने के बाद इनको एहसास हो चुका है कि हमारी बहुत बड़ी गलती थी, हमने हमें बेवकूफ़ बनाया गया कि यहाँ पे सारी डेवलपमेंट के जो है यहाँ दूध की और शहद की नहरें बहेंगी, वो नहीं हुआ। तो जम्मू में भी एक रिजेंटमेंट है, कश्मीर में तो है ही है, जम्मू में उससे ज़्यादा रिजेंटमेंट है।
ये थे हमारे साथ सोशल पॉलिटिकल एक्टिविस्ट Mir Shahid Saleem, जिनसे हमने बातचीत की लोकसभा चुनाव को लेकर और क्या कुछ पॉलिटिकल सिनेरियो जो है इस टाइम Jammu Kashmir में चल रहा है। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंजेलिना स्टीफन, Prabhasakshi के लिए जम्मू से।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।